When a resistance of 2 ohm is connected across the terminal of a cell, जब एक रेजिस्टेंस है हमारे पास 2 ohm, उसको कनेक्ट किया गया across the terminal of a cell, एक सेल टर्मिनल को कनेक्ट कर दिया है, तो उस टाइम पर जो करंट है उसमें वो है 0.5 A. When the resistance is increase to 5 ohm, जो रेजिस्टेंस को इंक्रीज किया 5 ohm, the current is 0.25। तो उस कंडीशन में करंट भी बढ़ गया है। The E M F of the cell is, हमेशा याद रखना ई एम एफ अलग है और वोल्टेज अलग है। ई एम एफ को हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं जो हमें निकालना है, वोल्टेज होती है हमारी वी। सो हमें ई एम एफ निकालना है। जैसे फॉर्मूला होता है हमारा, ये फॉर्मूला है, ये भी पढ़ा होगा जैसे आपने, अलग अलग दो तीन फॉर्मूले होते हैं इसमें। सो हम इसमें ये वाला फॉर्मूला लगा रहे हैं। आई पहले जो हमारे पास 0.5 है, ई नहीं है हमारे पास, लेकिन हम ई को डायरेक्टली ऐसे इग्नोर नहीं कर सकते। आर हम रखेंगे टू प्लस आर, ये हो गई फर्स्ट इक्वेशन। सेकंड टाइम जब वो 0.25 हो गया, ये हो गई सेकंड इक्वेशन। और हमें इन दोनों को डिवाइड करना है, डिवाइड में गया, ये जाएगा सबसे ऊपर, ये जाएगा नीचे, इससे कट, पॉइंट हटाया एक, ऊपर बचा है 50, नीचे 25। हाँ बस ये बचा। हम इसके क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो जो इंटरनल रेजिस्टेंस है हमारा वो आया है 1, लेकिन हमें निकालना है ई एम एफ, तो हमें ये वैल्यू पुट करनी होगी इसमें, किसी में पुट कर दो। सो ई निकला हमारा 1.5 वी, वो, ई निकला 1.5 वोल्ट।